नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। मैं संध्या राजपूत, हिंदी प्रवक्ता, PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। दोस्तों, मैं आज आपको लेकर आई हूँ कवि ईसुरी का साहित्यिक परिचय। दोस्तों, आप लोगों ने कवि ईसुरी को तो सुना ही होगा। यह टॉपिक आपको बीए फाइनल के प्रथम प्रश्न पत्र के लिए बहुत ही आवश्यक एवं महत्वपूर्ण है। बुंदेलखंड के प्रसिद्ध कवि ईसुरी, जो बुंदेली साहित्य के लिए माने जाते हैं और जन्मदाता भी बुंदेली साहित्य के हैं। बुंदेली को साहित्यिक क्षेत्र में स्थापित करने वाले कवि ईसुरी बुंदेल भूमि की अनमोल निधि हैं। इनका कृतित्व सर्वथा मौलिक है, जिसे ना तो मानक हिंदी काव्य की किसी धारा से बांधा जा सकता है, ना ही शास्त्रीय विधान के अंतर्गत। लोक जीवन के उन्मुख रूप का ईसुरी के काव्य में निदर्शन होता है। वास्तव में ईसुरी सच्चे अर्थों में बुंदेल के ही कवि हैं। लोक जीवन की स्वच्छंद अनुभूति, लोक कलाओं की मृदुल बल्लियाँ और लोक संगीत की परंपरा का दर्शन ईसुरी की काव्यात्मक साधना की उपलब्धि है। उनका जन्म मेड़की गांव में हुआ था। बड़े होने पर ईसुरी हमीरपुर जनपद के बगौरा ग्राम में बस गए। इस ग्राम से उन्हें बहुत ही लगाव और प्रेम हो गया। ईसुरी वास्तव में बुंदेली काव्य धारा के जनक थे। लोक काव्य के सृष्टा ईसुरी से ही बुंदेली साहित्य का विकास हुआ। इसके पूर्व यह परंपरा मौखिक रूप से प्रचलित थी। ईसुरी का साहित्य फाग के रूप में मिलता है। फाग साहित्य के लिए ईसुरी प्रसिद्ध थे। ईसुरी की फागें का अलग से संकलन प्रकाशित हो चुका है। फाग साहित्य स्वयं में एक श्रवण होता है। लोक उत्सव में फाग होली से जुड़ा है, जो हास्य, प्रेम, श्रृंगार का पर्व है। आनंदमय जीवन की लोक अभिव्यक्ति फाग में ही होती है। ईसुरी ने भी फाग साहित्य के माध्यम से प्रेम एवं श्रृंगार का चित्रण किया है। इनके फाग साहित्य की प्रमुख विशेषताओं में श्रृंगार के इतर भक्ति, दर्शन, प्रकृति एवं लोक जीवन की समस्याओं का चित्रण भी है। प्रेम एवं श्रृंगार रस का ईसुरी की फागों में व्यापक वर्णन हुआ है। प्रेम की जो परिभाषा स्वच्छंद कवियों ने रीति युग में दी थी, उसी परंपरा में ईसुरी भी प्रमोद और प्रेम एवं प्रेम की विकलता का वर्णन करते हुए कहते हैं कि अखियाँ जब काऊ से लगती तो सब सब रातन जगती, झपती नहीं नींद न आवे का उस नींद भगती। बिन देखे से दर्द दीवानी पके खतासी दबती, ऐसो हाल होत है ईश्वर पलक न पलतर दबती। दोस्तों, इन पंक्तियों में कवि ईसुरी ने प्रेम उन्माद और प्रेम की व्याकुलता, प्रेम की विकलता, प्रेम के, प्रेम से होने वाले दुख का वर्णन किया है। अर्थात सिद्ध होता है कि कवि ईसुरी प्रेम में वियोग के प्रति निपुण एवं चतुर थे। प्रेम का प्राण तो वियोग में बसता है, अतः प्रेमी के लिए पहली शर्त वियोग है और यही प्रेम का पंथ कराल कहा गया है। प्रिय घर में नहीं है तो फाग और आनंद कैसा। ईसुरी सीधी सादी शब्दों में एक शब्दावली कहते हैं कि हम पे नाहक रंग ना डारो, घरे न प्रीतम प्यारो। फीकी फाग लगत बालम बिन, मन में तनक विचारो। अतर गुलाल अबीर न छिड़को, पिचकारी न मारो। ईश्वर सूजत प्राण सती बिन, मोय जग में अंधियारो। दोस्तों, यहाँ भी यहाँ भी कवि ने कहा है कि प्रिय के बिना फागें कैसी, प्रिय के बिना सुख कैसा, प्रिय के बिना तो सारा संसार ही सूना लगता है। और एक जगह और भी कहा है उन्होंने कि वियोग में श्रृंगार भी वर्जित है, परंतु नायिका काजल लगाने जा रही है पर प्रिय प्रिय प्रवासी है। ऐसी स्थिति में ईश्वरी कहते हैं कि बाके नयन कजरवा आजो, बलम बिना ना साजो, दुल्हन चरे दिखैया को है, वो परदेश बिराजो। अन्य पंक्तियों में भी उन्होंने प्रेम की अभिव्यक्ति कही है कि सपनन दिखा परे मोय सैया, सुनो परोसन गुइया, आपुन आए उसी से ठाड़े, झपट परी में पैया, उनके द्रग दो भर आए, मोरी भरी तलैया, ईश्वर आंख दगा में खुल गई, उते हतो को नैया, उते हतो कोई नैया। एक बार क्या होता है, एक सखी दूसरी सखी से कहती है, अरे अरे सखी, रात में सपने में मुझे मेरे प्रिय दिखाई दिए।
और आते ही मेरे सिर आने खड़े हो गए। जैसे ही मैंने उनको देखा तो मैंने उनके चरणों को पकड़ लिया। जैसे ही मैंने उनके चरणों को पकड़ा तो उनके दोनों नेत्रों में आँसू भर आए और जब उनकी आँखों में आँसू भर आए तो मेरे नेत्र भी तलैया की भांति भर गए। इतने में घबरा कर मेरी आँखें खुल गईं जब देखा कि वहाँ कोई नहीं था। दोस्तों, ये अत्यंत प्रेम की अभिव्यक्ति है। यहाँ भी कवि ईसुरी ने प्रेम को अभिव्यक्त किया है और वियोग दशा को भी। ईसुरी प्रेम और उल्लास के कवि हैं। जीवन की अनबूझ पहेली को प्रेम और सौंदर्य के माध्यम से लोक जीवन से जुड़े प्रतीकों और सीधी शब्दावली में व्यक्त करके ईसुरी ने बुंदेलखंड के जनमानस के मन मस्तिष्क पर अधिकार कर रखा है। ईसुरी का साहित्य अपने लिखित रूप में नहीं, अपने मौखिक रूप में बुंदेलखंड के प्रत्येक आदमी की जिह्वा पर है। जन कवि के रूप में ईश्वर ने बुंदेली समाज को जीवन की रसमयता से तृप्त किया है तो सांसारिकता से पृथक अध्यात्म का संदेश भी दिया है। दोस्तों, यदि यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।